आप सभी को गोवर्धन पूजा और अन्नकूट की बहुत बहुत शुभकामनाएं। भगवान श्री कृष्ण की कृपा सदैव आप और आपके समस्त परिवार पर बनी रहे। दीपावली के अगले दिन मनाते हैं गोवर्धन पूजा अर्थात अन्नकूट। मतलब कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि को अन्नकूट अर्थात गोवर्धन पूजा का पर्व मनाते हैं। अब इस बार अमावस्या दो दिन की थी तो दीपावली दो दिन मनाई गई, 31 अक्टूबर को भी और 1 नवंबर को भी। ऐसे में 2 नवंबर 2024 को गोवर्धन पूजा अर्थात अन्नकूट मनाएंगे। तो आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ गोवर्धन पूजा के शुभ मुहूर्त के बारे में। 2 नवंबर 2024 शनिवार को गोवर्धन पूजा का शुभ मुहूर्त क्या होगा, किस प्रकार से आपको पूजा आराधना करनी है, गोवर्धन पूजा की संपूर्ण जानकारी आपको आज की वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। तो बहुत महत्वपूर्ण है आज की वीडियो, पूरा ज़रूर देख लीजिए। अच्छी लगे वीडियो तो लाइक भी ज़रूर कीजिए, क्योंकि आपके लाइक्स, आपके कमेंट्स मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। ये एकमात्र जरिया है जिनसे मुझे पता चलता है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगती है और आपके लिए ये वीडियो उपयोगी है। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक तो ज़रूर ही किया कीजिए। तो सबसे पहले जानते हैं कि कार्तिक मास की शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि कब प्रारंभ हो रही है और कब समाप्त हो रही है। देखिए, प्रतिपदा तिथि प्रारंभ हो जाएगी 1 नवंबर को शाम को छह बजकर सोलह मिनट पर और समाप्त हो रही है 2 नवंबर को रात्रि में आठ बजकर इक्कीस मिनट पर। तो सूर्योदय कालीन तिथि के अनुसार 2 नवंबर 2024 को शनिवार के दिन गोवर्धन पूजा हम करेंगे और गोवर्धन पूजा पर तीन शुभ मुहूर्त आपको प्राप्त हो रहे हैं। पहला शुभ मुहूर्त तो सुबह सुबह ही आपको मिल जाएगा, सुबह छह बजकर चौंतीस मिनट से सुबह आठ बजकर छियालीस मिनट तक। दूसरा शुभ मुहूर्त आपको प्राप्त हो रहा है दोपहर में तीन बजकर तेईस मिनट से लेकर और पाँच बजकर पैंतीस मिनट तक। और गोवर्धन पूजा का तीसरा शुभ मुहूर्त आपको प्राप्त होगा शाम को पाँच बजकर पैंतीस मिनट से शाम को छह बजकर एक मिनट तक। अब कई स्थानों पर सुबह पूजा की जाती है, कई स्थानों पर दोपहर में पूजा की जाती है और कई स्थानों पर शाम को गोधूली वेला में गोवर्धन अन्नकूट की पूजा होती है। तो आपके यहाँ जिस प्रकार की मान्यता है, जो भी परंपरा है, उसके नियम के अनुसार आप पूजा कर सकते हैं। अच्छा, पूजा विधि क्या होती है तो देखिए, इस दिन ऐसा कहा जाता है कि शरीर पर तेल की मालिश करके ही स्नान करना चाहिए। इसके बाद घर के मुख्य द्वार पर गाय के गोबर से गोवर्धन पर्वत की आकृति बनाई जाती है और इसके साथ ही उस पर्वत को घेरकर, मतलब उस पर्वत के चारों तरफ ग्वाल बाल बनाए जाते हैं, पेड़ और पौधे बनाए जाते हैं। मतलब एक तरीके से देखा जाए तो गोवर्धन पर्वत की आकृति बना ली जाती है। अब इस गोवर्धन पर्वत के बीचों बीच भगवान कृष्ण की मूर्ति या फिर तस्वीर लगाई जाती है और फिर इसके बाद गोवर्धन पर्वत और भगवान श्री कृष्ण की पूजा करते हैं। पूजन करने के बाद अपनी कामनाओं के लिए प्रार्थना की जाती है। इसके बाद भगवान कृष्ण को पंचामृत और पकवान का भोग लगता है।
अच्छा, भोग क्या लगाते हैं आज के दिन? देखिए, बहुत सारी चीज़ों का भोग लगता है। ऐसा कहा जाता है कि छप्पन प्रकार के भोग भगवान कृष्ण को आज के दिन अर्पित करने चाहिए। जैसा कि आप कथा में सुनते भी हैं कि जब भगवान कृष्ण ने गोवर्धन पर्वत उठाया था और जब गोवर्धन पर्वत वापस रखा सात दिनों के बाद, तो पूरे गांव वालों ने मिलकर छप्पन प्रकार के भोग भगवान कृष्ण को अर्पित किए थे। तो इस प्रकार से छप्पन भोग की परंपरा जो है वो गोवर्धन पर्वत की पूजा के साथ ही प्रारंभ हुई और इन्हीं छप्पन प्रकार के भोग को अन्नकूट बोला जाता है। इस दिन जो मंदिर होते हैं उनमें भी अन्नकूट का आयोजन किया जाता है। अन्नकूट की परंपरा कुछ इस प्रकार की है कि अनेकों प्रकार के स्वादिष्ट भोजन बनाकर और उसे अन्न के पहाड़ के स्वरूप में भगवान को अर्पित करते हैं। और जब भगवान का भोग लग जाता है तो इसे प्रसाद के स्वरूप में परिवार के सभी सदस्य मिलकर ग्रहण करते हैं। ऐसी मान्यता है कि इस दिन जो लोग गोवर्धन की प्रार्थना करते हैं, गोवर्धन की पूजा करते हैं, भगवान कृष्ण की पूजा करते हैं, उनकी संतान से संबंधित अगर कोई भी परेशानी हो तो समाप्त हो जाती है। मतलब संतान अगर ना हो रही हो या फिर संतान को कोई कष्ट हो, कोई परेशानी हो, तो गोवर्धन पूजा करके और भगवान कृष्ण से गोवर्धन से प्रार्थना करनी चाहिए। दोस्तों, अगर आप भाई दूज के बारे में जानना चाहते हैं तो चैनल पर वीडियो अपलोड हो चुकी है, ज़रूर देख लीजिए। और गोवर्धन पूजा की जो कथा होती है वो आपको कल सुबह मिल जाएगी, तो उसे भी आप लोग सुन सकते हैं। और उम्मीद करती हूँ कि आप प्रतिदिन अपलोड होने वाली जो कार्तिक मास की कथा होती है, महात्म्य होता है, वो भी ज़रूर सुनते होंगे। अगर किसी कारणवश आप नहीं सुन पा रहे हैं या फिर नए दर्शक हैं आप, तो ज़रूर सुनिए। सुबह चार बजकर बीस मिनट पर कथा की वीडियो अपलोड हो जाती है। अगर आप लोग सुबह सुन लेते हैं अत्यंत ही श्रेष्ठ होगा, नहीं तो पूरे दिन में कभी भी सुन सकते हैं। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ वीडियो आपके लिए उपयोगी होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए। इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो भी नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त होगी। मिलती हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राधे।